करक रासी वालों का आज का रासी फल यानि की 29 जुलाई 2020 का रासी फल तो जैसी आराम दोस्तों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 29 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दसमी, नक्षत्र है विसाखा, पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है बुद्ध बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है, पंच बज के चालीस मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है, साथ बज के तेरह मिनट में रितू है वर्षा आज का दिन काल है तेरह घंटे 32 मिनट 44 सेकेंड का महिना है स्राबन, आज के दिन सुब समय नहीं है, असुब समय शुरू होता है 12 बजे पीएम से 12 बज के 54 मिनट पीएम तक रहु काल सुरू होता है 12 बज के 27 मिनट पीएम से 2 बज के 8 मिनट पीएम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस बेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग, भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके शामने में कहीं कोई पड़ेसानी, कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन सबसे पहले इस बेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और बेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनें तो अब हम आगे बढ़ते हैं शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके बैबाहिक जीबन के बारे में मित्रों दामपत्य जीबन के द्रिष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जयादा बहतर और शानदार है आज के दिन हो सकता है तो आपका जीबन साथ ही आपको कोई सर्प्राइज देगा और उस सर्प्राइज के वजह से आज के दिन आपके दामपत्य जीबन में आपके बैबाहिक जीबन में आपको कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके श्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाइने से बहुत जयादा नीचे है आप में से जो भी लोग नसा पान करते हों सराब का शेबन करते हों धुम्र पान करते हों तो आज के दिन आप ये सब बिलकुल भी न करें क्यूंकि अगर आप नसा पान करते हों तो आज के दिन आपका श्वास्त आपका शाथ नहीं देगा और इस वजह से आने वाले शमय में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बेहतर और सांदार है आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ देगा और नए काम में आपको शफलता भी अवश्य मिलेगा वैसे अगर आपके प्रेम शम्बंध की और देखा जाए तो प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम शम् कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी आज के दिन आपके लिए भग्यसाली अंक है वन यनी की एक आज के दिन आपके लिए भग्यसाली रंग है क्रीम और सफेद इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदार होगा तो उपाई बहुत ही जयादा सामान और आशान है आज के दिन एक मंत्र है उस मंत्र का जब आप कम से कम इग्यारह बार करें आपका शमय सांधार हो जाएगा वो मंत्र है ओम गंगन पते नमह इस मंत्र का जब अगर आप कम से कम 11 बार करते हो तो आपका शमय सांदार हो जाएगा और आपके जीबन में जो पड़ेशानी है जो समस्या है उस समस्या का अंत हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वेडियो को आप हड़ जगा सेयर कर दें धन्यवाद